विल्कम टो माइफूट लाइबरेरी गाइज आज मैं आप लों के लिए लेकर आई हूं कच्चे आम की खटी मीठी चटनी और आम का मुरब्बा चलिए किचन में देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं कच्चे आमली मैंने उसको गीले कपड़े से मैंने पोश कर साफ कर लिया उसके बाद छील कर मैंने यह मुटा मुटा श्रेड कर लिया और एक मसलिन क्लॉस से मैंने दबा कर इसका थोड़ा सा पानी निकाल दिया था आम मेरे जादा खटे नहीं थे अगर आपके आम बहुत ख कम हो जाएगी तो पहले मैं मुरबब बनाऊंगी और दूसरा मैंने इधर आम को सेम वैसे ही छीला और उसको मैंने ऐसे चुटे पीस में कट कर लिया तो सबसे पहले हम मुरबब बनाने की तयारी करते हैं यह साड़े तीन सो ग्राम थे उसमे मैं शुगर एट करूंगी 300 ग मैं इसे पकाऊंगी तो शुगर मेल्ट हो चुकी थी और मैंने यह इसके अंदर अभी आम डाल दी हैं और बिल्कुछ स्लो फ्लेम पर मैं इसे पकने दूंगी फ्लेम को हाई नहीं करना है अधरवाइस यह बहुत जल्दी एवापरेट हो जाएंगे फिर एक मुरब्ब्ब इसे पकने देते हैं आठ से दस मैंने आलमंड लिये थे उसको मैंने गरम पानी में डालकर चिलका रिमूफ किया और चॉप कर लिया और यह तीन चार चोटी लाजी है मैं इसे स्रिफ खोल लिया तो चलिए वह हम मुरब्ब अधर पक्रा एधर हम खटे मीठे आम की चटनी क इन अजन के लिया है यह आम 3,5-3,0 ग्राम तेडाव मेरे बिच में बेड़ा रहा है तो निए यह देते हैं स्ट्री पानी में देता हैं और यह ए मेरे पास में चॉप जिंजर चॉप गार्लिक है और तीन बटनचिल यह हम बात में डालेंगे निक भुप हम जुए हम जु यह देखिए गाढ़ा हो चुका है काफी और मैं इसमें यूज कर रही हूँ सैफ्रान यानि की जाफ्रान अगर आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल स्किप कर दें से कोई वह नहीं है इसे थोड़ा खुश्बू अच्छी आ जाती है तो आलमंड और सैफ्रान दोनों भी आपके मर्जी नहीं है तो आप ना डाले यह तैयार हो चुके है मुरबब जो है तो मैंने इसमें सैफ्रान डाल दिया और यह देखिए इधर हमारा खटी मीठी चटनी का आम भी गल चुका है पास मिनट लगे इनको पकने में तो अब हम मुरबब में हमने लाची भी डाल को अब आलमंड डाल देंगे और इसको मैं एक चे दो मिनट और पकाऊंगी और अव्लेम मैं आफ कर दोंगी आम गल जाने के बाद हमने जिंजर डाल दिया और ये बटन चिल्ली मैंने डाल दिया और ये भी बस त्यार होने वाले हैं इनको पकने में ज्यादा से ज्यादा 15-20 मिनट और ये वन फोर टी स्पून में डाल रही हूं चिल्ली पॉडर तो इससे आए गए थोड़ी सी आपकी चटनी जो है तिखी भी लगेगी खटी भी लगेगी मीठी भी लगेगी अर अब मैं डाल रही हूं एक चुटकी मैंने वाइट जो है सॉल्ट डाला और मैं इसमें डालूंगी वन फोर टी स्पून ब्लेक सॉल्ट ये देखिये तो ब् ब्लेम मैंने और देखिया धेया जेए ये लुए कि गडल दिया और अब एंड़ में डालूंगी इसके उन्दर लाए दो टेबल स्पून विनेगर दालूंगी तो ये सारे स्पायसे विनेगर ये सारे चीज़ आपको एंड कर ना है आम गलने के बाद तो ये विनेगर भी दो मिनट पकाऊंगी इसका भी फ्लेम में आफ कर दूँगी और डिशाउट कर लूँगी दोनों चीजों को बस ये रेडी है दोनों भी सर्व होने के लिए इंगिडेंस और मेजरमेंट जो है वो मैंने डिस्किप्शन बॉक्स में दे दिया है तो ये रेडी हो गया गाइस बस हम इसे डिशाउट कर लेते हैं अगर आपने सफाई का ख्याल रखा तो पूरे साल ये खराब नहीं होते हैं आप चाहें तो जादा कॉंटिटी में भी बना सकते हैं पॉक्स को हम नहीं पॉक्षबती और स्कत्री नहीं होते हैं नहीं नहीं कन देन लावें